हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप Fire TV के अंदर जो है Airtel Xstream एप्लीकेशन को किस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं और इसमें जो है आप 20 से ज़्यादा OTT एप्लीकेशन का मजा ले सकते हैं, जिसमें सोनी लिव हो गया, चौपाल हो गया और भी बहुत सारी एप्लीकेशन अवेलेबल है। ठीक है, वो सारी की सारी आपको देखने को मिलेगी और इसके लिए ना ही आपको किसी डीटीएच बॉक्स की रिक्वायरमेंट है। इसमें सिंपल सा Xstream Play की एप्लीकेशन आती है जिसके अंदर आपको जितनी भी OTT एप्लीकेशन है वो सारी देखने को मिलेगी। इस वीडियो के एंड में मैं आपको ऐसा सॉल्यूशन भी बताऊंगा जिसमें कि आप इस Xstream Play वाली एप्लीकेशन को बहुत ही कम प्राइस में, ऑलमोस्ट जीरो प्राइस में जो है अवेल कर सकते हैं। तो वो किस तरीके से कर सकते हैं, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है बालकृष्ण और हमारे चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आप समझ ही गए हैं कि हम Fire TV Stick के ऊपर वीडियो बनाने वाले हैं। इसमें जो है आप अपने Airtel Xstream की एप्लीकेशन को किस तरीके से देख सकते हैं। ठीक है, अभी हमारे केस में क्या है, ना ही हमारे पास एयरटेल का कोई वाईफाई है और ना ही किसी टाइप का कोई डीटीएच बॉक्स है। ठीक है, हमारे पास जियो फाइबर है, नॉर्मली वाईफाई वाला। इस सेम टॉपिक पर हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं Android TV पर, तो उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा, उसको भी आप देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम आपको Fire TV Stick और Fire TV वालों के लिए बता रहे हैं। ठीक है, तो उसके लिए आप सिंपल सा क्या करेंगे, अपनी Fire TV हो गया या Fire TV Stick के ऐप स्टोर में जाएंगे। ठीक है, इस तरीके से आपको दिखाई देगा। अगर आपको यहाँ ना मिले तो आप ऐप्स की सेक्शन में जाएंगे, आगे आगे आप देखेंगे तो यहाँ पर ऐप स्टोर है। ठीक है, तो ये आपको लगभग जितनी भी Fire TV होगी या Fire TV Stick होगी इसमें देखने को मिलता है। तो इस पर हम ओके प्रेस करेंगे। ऐप स्टोर ओपन करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, आप नॉर्मली सर्च कर सकते हैं या फिर आपके रिमोट में अलेक्सा का जो बटन बना होता है इससे आप वॉइस कमांड दे सकते हैं। ठीक है, Airtel Xstream Play, तो जैसे ही हमने वॉइस सर्च की कमांड दी तो आप देख सकते हैं Xstream Play वाली एप्लीकेशन हमारी आ चुकी है। ठीक है, तो इसको हम ओके प्रेस कर देते हैं और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं तीस हजार चार सौ पचास लोगों ने जो इसको रेट किया है और यहाँ पर गेट डाउनलोड करने का ऑप्शन आ रहा है। ठीक है, तो गेट डाउनलोड पर हम क्लिक कर लेते हैं और इसके अगर आप डिस्क्रिप्शन में देखेंगे तो दस हजार से ज़्यादा आपको movies इसमें देखने को मिलती है और एक हज़ार से ज़्यादा जो है TV shows इसमें देखने को मिलेंगे। ठीक है, और इसमें बहुत सारी OTT एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगी, तो वो हम इसके अंदर आपको दिखाएंगे। ठीक है, तो आप देख सकते हैं एप्लीकेशन हमारी इंस्टॉल हो चुकी है। अब मैं आपको होम स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। देख सकते हैं Xstream Play करके इस तरीके से ये दिखाई दे रही है। ठीक है, अब हम इसको ओके प्रेस करेंगे ओपन करने के लिए। अभी जब आप फर्स्ट टाइम करेंगे तो यहाँ पे मोबाइल नंबर मांगेगा। ठीक है, तो अभी हम नॉर्मल मोबाइल नंबर डालते हैं जिसपे हमने प्लान नहीं लेके रखा है। ठीक है, बहुत सही कीबोर्ड आ रहा है, बहुत ही बड़ा बड़ा आ रहा है। ठीक है, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालने के लिए तो यहाँ पर हम अपना मोबाइल नंबर डाल लेते हैं। ठीक है, मोबाइल नंबर डालने के बाद गेट स्टार्टेड का ऑप्शन आ रहा है तो इस पर हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आप यहाँ पे एंटर कर देंगे। अच्छी चीज़ ये लग रही है इसमें कि काफ़ी बड़ा बड़ा नंबर आ रहे हैं। ठीक है, और देख सकते हैं आप वेरिफिकेशन कंफर्म्ड और हमारा जो Xstream Play की जो एप्लीकेशन है वो ओपन हो चुकी है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको ऑप्शन आता है इसमें कि प्रेफर्ड लैंग्वेज आप चूज कर सकते हैं कि किस टाइप का कंटेंट आपको देखना है, हिंदी, इंग्लिश। ठीक है, तो हिंदी इंग्लिश तो हम देखेंगे, साथ में पंजाबी हम चूज कर लेंगे, आप अपनी चॉइस के हिसाब से चूज कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद जैसे ही हम इसको ओपन करेंगे अब आप देख सकते हैं ये प्रॉपर तरीके से ओपन हो रहा है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं हर टाइप की movies शोज आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर मैं अगर आपको चैनल दिखाता हूँ, यानी कौन कौन सी OTT एप्लीकेशन देखने को मिलेगी, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। Lions Gate Play, Sony Liv, Aha, Chaupal, Alt Balaji, Fan Code, ठीक है। ये जितनी भी आप यहाँ पर ऊपर देख रहे हैं, ये सारी की सारी OTT एप्लीकेशन आपको इसमें देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इन सब का जो कंटेंट है वो आपको इसी एप्लीकेशन के अंदर देखने को मिल जाएगा, ठीक है, एयरटेल एक्सट्रीम के अंदर। लेकिन अभी हमने आ, कोई प्लान नहीं लेके रखा। चेक करने के लिए कोई movies पे हम क्लिक कर देते हैं, ठीक है, movies पे आ गए और उसके बाद हम एग्जाम्पल के लिए वेलकम मूवी पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। मान लेते हैं हमें ये मूवी देखनी है और यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्सक्राइब एंड वॉच का ऑप्शन आ रहा है, यानी हमें इसकी सब्सक्रिप्शन लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो हम इस पर ओके प्रेस करेंगे। ओके प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं हमारे पास दो टाइप के प्लान आ रहे हैं। यहाँ पे एक आ रहा है कि शमारू मी को अवेल करने का option, choose your plan, quarterly दो सौ उनचास रुपये लगेगा, मंथली निन्यानवे रुपये लगेंगे। तो हम इसको चूज नहीं करेंगे, यानी ये पर्टिकुलर शमारू मी के अंदर जो मूवी थी उसका पर्टिकुलर प्लान बता रहा है, ठीक है। तो हम इंडिविजुअल प्लान नहीं लेंगे इसमें, हम बैक प्रेस करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये जो मूवी थी आप देख सकते हैं शुमारू मी के अंदर थी, ठीक है। तो इसकी सब्सक्रिप्शन हम नहीं लेंगे, तो ये वाली गलती नहीं करनी है आपने, आपने बैक आ जाना है और जब भी आपने सब्सक्रिप्शन लेनी है आपने टॉप पे जाना है। आप देख सकते हैं सब्सक्राइब नाउ का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे ओके प्रेस करेंगे। अब हम जैसे ही इस पे क्लिक कर देंगे, अब आप देख सकते हैं this is a part of subscription and only available for Airtel user. तो ये वाली जो एप्लीकेशन है एयरटेल यूजर के लिए, ठीक है। अगर आपके पास एयरटेल का नंबर है तभी आप इस एप्लीकेशन को यूज कर पाएंगे, ठीक है। जियो का नंबर है तो नहीं कर पाएंगे। जियो वालों के लिए जियो टीवी प्लस नाम से एप्लीकेशन आती है, तो वो लोग उसको ट्राई कर सकते हैं। इसी तरीके से वोडाफोन आइडिया के लिए V I movies and TV करके एप्लीकेशन आती है, तो वो उनके लिए रहती है। इसी तरीके से सेम एयरटेल के लिए जो है Airtel Xstream Play करके एप्लीकेशन मिलती है, तो यहाँ पर आप देख भी सकते हैं। तो आपके पास दो ऑप्शन आ रहे हैं, पोर्ट टू एयरटेल कनेक्शन, मतलब जो मैंने अभी जियो का नंबर डाला है तो वो कह रहे हैं कि आप इसको एयरटेल में कनेक्ट कन्वर्ट कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन आ रहा है log in with Airtel number, ठीक है। तीसरा आ रहा है या नया नंबर आप एयरटेल का बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने जानबूझकर जो है इसमें जियो का नंबर डाला था, तो अभी ये हमें एयरटेल का नंबर डालने के लिए कह रहा है, ठीक है। तो अभी हम एयरटेल का नंबर डाल लेते हैं, क्योंकि हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो हमें लॉग आउट करना पड़ेगा। या अगर आपके पास अपना नंबर नहीं है खुद का एयरटेल का, तो आप अपने फ्रेंड या फैमिली में से जिसके पास भी होगा उसका नंबर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं अब अपना एयरटेल का नंबर डाल देता हूँ। तो फिर से वेरिफिकेशन कंफर्म्ड आ रहा है, ठीक है। अब हमारी जो लैंग्वेज है ऑलरेडी हमने चूज़ करके रखी थी, पंजाबी, हिंदी और इंग्लिश को भी चूज़ कर लेते हैं और ओके पे क्लिक कर देंगे। अब आप देख सकते हैं कि एयरटेल के नंबर से है जो मेरा एयरटेल एक्सट्रीम है प्रॉपर तरीके से ओपन हो चुका है। और यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो अब मुझे सब्सक्राइब नाउ का ऑप्शन भी नहीं शो कर रहा है, ठीक है। वो क्यों नहीं कर रहा मैं बताता हूँ अभी इस वीडियो में, ठीक है। उसी तरीके से मैं जैसे नीचे जाऊंगा चैनल्स में, आप देख सकते हैं ये जितनी भी OTT एप्लीकेशन दिखा रहा है, सोनी लिव हो गया, आहा, चौपाल, अल्ट बालाजी, ये सारी की सारी मेरी ऑलरेडी सब्सक्राइब हो चुकी है, ठीक है। इन सब पे मुझे सब्सक्रिप्शन मिल चुकी है मेरे नंबर पे, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मैं जैसे सोनी लिव पे क्लिक करता हूँ आप देख सकते हैं नीचे subscribed as a part of Xstream premium, ठीक है। ठीक है, तो मैंने ये किस तरीके से लिया है अभी आपको पता भी चल जाएगा, मैं बता भी दूंगा आपको। किसी भी एप्लीकेशन को मैं प्ले करता हूँ तो इसके अंदर कोई भी एप्लीकेशन को जो है मैं देख सकता हूँ, ठीक है। OTT एप्लीकेशन को, जैसे चौपाल को देखना है, ठीक है, किसी मूवी पे क्लिक करूंगा तो वो वर्क करेगी, ठीक है। एग्जांपल के लिए मैं सेम वाली मूवी को लगा लेता हूँ जो पहले लगाई थी हमने। अब हम वेलकम मूवी पे दोबारा क्लिक करेंगे तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे प्ले का ऑप्शन आ रहा है डायरेक्टली, ठीक है। अगर मैं प्ले पे क्लिक कर देता हूँ तो ये जो है स्टार्ट होना शुरू हो चुकी है, ठीक है। जैसे मैं ओके करके दिखा भी देता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हैं दो घंटे सत्ताईस मिनट की है। मैं अभी बैक चला जाता हूँ। तो इस तरीके से अब हम जितनी भी OTT एप्लीकेशन है एयरटेल एक्सट्रीम के अंदर उन सबको देख सकते हैं, ठीक है। जैसे हमारे नंबर पर क्या है, हमने ऑलरेडी अवेल करके रखा है Airtel Xstream Play वाला ऑफर। तो आपके पास आ, मैं आपको दोनों मेथड बता देता हूँ, तो दो तरीके रहेंगे बेसिकली। तो अभी मैं एक बार आपको सेटिंग में दिखा देता हूँ कि मेरा कौन सा प्लान चल रहा है। मैनेज प्लान का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है, इस पर हम क्लिक करेंगे। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं Xstream premium limited free trial, ठीक है। अभी जो हमें एयरटेल एक्सट्रीम का प्लान मिला है वो फ्री ट्रायल पे मिला है, ठीक है। और मैं दिखा भी देता हूँ सबको, ठीक है। यहाँ पे आपको सारी की सारी जो है एप्लीकेशन शो हो रही है, ठीक है। जैसे ही आप बैक जाएंगे, यहाँ पे ऊपर जैसे पहले आपको आ रहा था सब्सक्राइब नाउ का ऑप्शन, उस पर आप क्लिक करेंगे, वहां पर आपके पास चॉइस रहती है कि आप जो है प्लान वहां पे परचेज कर सकते हैं उनका। मैं उनका प्लान बता देता हूँ एक बार। अभी हम ऑफर जो है एक्चुअली अवेल कर चुके हैं तो इसलिए हमें प्लान शो नहीं कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको ऐसे बता देता हूँ। एक सौ उनचास रुपये का जो है आपको तीस दिन के लिए प्लान अवेलेबल रहता है, जिसमें कि आप सभी OTT एप्लीकेशन ये देख सकते हैं। दूसरा प्लान आपको एक सौ निन्यानवे रुपये पर मंथ के हिसाब से मिलता है, जिसमें कि आपको Disney+ Hotstar भी मिलेगा, साथ में ये जो एप्लीकेशन मिल रही है वो भी मिलेगी। और लगभग चौदह सौ निन्यानवे का आपको एक साल के लिए प्लान मिलता है। और अगर आप एयरटेल डीटीएच का न्यू कनेक्शन लेते हैं तो उसमें जो है एयरटेल एक्सट्रीम आपको साथ में देखने को मिलती है। और इसी तरीके से एयरटेल ब्लैक कनेक्शन भी मिलता है, उसके साथ भी आपको ये जो Airtel Xstream Play है वो साथ में देखने को मिलेगी, ठीक है। और इसको आप जो है दो डिवाइस में साइमल्टेनियसली देख सकते हैं, ठीक है। एक आप अपने टीवी में देख सकते हैं और दूसरा जो है आप अपने किसी फ्रेंड को भी दे सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हमारे केस में हम ऐसा कर रहे हैं, दो तरीके से जो है इसके ऑफर को बहुत ही अच्छे तरीके से अवेल कर सकते हैं। पहला तरीका तो सिंपल सा है कि आपके फ्रेंड के पास एयरटेल एक्सट्रीम का मान लो न्यू कनेक्शन है या पहले से यूज कर रहा है, आप उसका जो मोबाइल नंबर है वो यूज कर सकते हैं अपने टीवी में। तब तक जो है आप भी अपने टीवी में OTT एप्लीकेशन सारी की सारी देख सकते हैं। इसी तरीके से अपने मोबाइल में भी देख सकते हैं, क्योंकि दो डिवाइस में जो है आप इसको यूज कर सकते हैं। इस तरीके से जो है आप दो डिवाइस में देख सकते हैं, तो किसी टाइप की कोई दिक्कत नहीं आती। हम भी यूज कर रहे हैं इस तरीके से कि आप सिंपल सा अपने फ्रेंड का नंबर या किसी फैमिली मेंबर का नंबर यूज करेंगे जिसपे कि ऑलरेडी उनका प्लान चल रहा है, ठीक है। तो मैं अभी आपको Fire TV Stick में बता रहा था, तो इसी तरीके से तो अभी मैं नॉर्मल अपने Android TV में आ चुका हूँ। इसमें भी हम एयरटेल एक्सट्रीम का यूज कर रहे हैं, ठीक है। ये वाला जो मेथड है ये हमने फ्रेंड के साथ यूज किया था, यानी कि उनके पास पहले से जो है एयरटेल फाइबर का कनेक्शन था, तो मैंने उनका सिंपल सा मोबाइल नंबर को डाला है, वो भी देख पा रहे हैं अपने टीवी में। उसी तरीके से मैं भी यूज कर पा रहा हूँ, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, जब जब वो रिचार्ज करते रहेंगे, मतलब हर मंथ करते हैं नॉर्मली, तो तब तक मैं इसको देख सकता हूँ और मुझे किसी टाइप की कोई दिक्कत नहीं आती। मैं दिखा भी देता हूँ। तो सेटिंग में मैं जाता हूँ और मैनेज प्लान पे मैं क्लिक कर देता हूँ ताकि आपको आइडिया हो सके बेसिकली। तो आप देख सकते हैं क्योंकि वो एयरटेल एक्सट्रीम का यूज़ कर रहे हैं प्लान, तो उनको डिस्ट्रो टीवी मिला है, मिनी टीवी मिला है और उसके साथ में एक्सट्रीम प्रीमियम टेलीको, यानी कि वो एयरटेल एक्सट्रीम का प्लान यूज़ कर रहे हैं अपने टीवी में, तो उसके साथ में उनको कुछ OTT एप्लीकेशन भी मिली है जो कि मैं भी यूज़ कर पा रहा हूँ। और आप देख भी सकते हैं अमाउंट पेड जीरो जीरो इसलिए आ रहा है क्योंकि वो एयरटेल फाइबर का जो है कनेक्शन यूज़ कर रहे हैं, जिस वजह से उनको एयरटेल एक्सट्रीम जो प्रीमियम है वो साथ में मिला है और वही सेम नंबर जो है मैं भी यूज़ कर पा रहा हूँ। और आप देख भी सकते हैं वैलिड इन नवंबर दस, हर मंथ जो है वो रिचार्ज कर देते हैं और मुझे जो है एयरटेल एक्सट्रीम का प्लान देखने को मिल जाता है। आप देख भी सकते हैं इस तरीके से शो कर रहा है। तो अब हम आपको सेकंड मेथड का सॉल्यूशन बता देते हैं कि हमने अपने Fire TV Stick के अंदर क्या सॉल्यूशन किया है, तो उसको हम ओपन कर लेते हैं। अब जैसा हमारे Android TV में आ रहा था, अब हमारी Fire TV Stick में उस तरीके से लिखा हुआ नहीं आ रहा। आप देख भी सकते हैं Xstream premium limited free trial. तो ये हमें किस तरीके से मिला है, तो इसमें आपने सिंपल सा जो आपका एयरटेल का नंबर है, ठीक है, उसके रिचार्ज रहते हैं, यानी जो भी आपके पास एयरटेल की सिम होगी उसका रिचार्ज रहता है। तो नॉर्मली आप कोई भी छोटा सा डाटा प्लान डालते हो, जैसे कि हमारे केस में हमने एक सौ इक्यासी रुपये का डाटा प्लान डाला, तो उसके साथ में हमें एयरटेल एक्सट्रीम प्रीमियम की जो सब्सक्रिप्शन है एक मंथ के लिए मिल चुकी है। तो इस तरीके से जो है जब भी आप रिचार्ज करते हैं अपने मोबाइल में तो आप वहां पर जा सकते हैं। नॉर्मली आपको डाटा प्लान के अंदर या आ, किसी मोबाइल में रिचार्ज तो करना ही रहता है, तो जब भी आप नॉर्मली मोबाइल में रिचार्ज करते हैं या आपको एड ऑन जो है डाटा प्लान चाहिए, तो उसके साथ में आप देख सकते हैं कि आपको Airtel Xstream Play वाली जो OTT एप्लीकेशन है वो भी साथ में मिल रही है कि नहीं मिल रही है। अगर आपको साथ में मिल रही होगी और सेम ही अमाउंट में मिल रही होगी तो आप उसको ले सकते हैं। तो हमारे केस में हमने एक सौ इक्यासी रुपये का जो है रिचार्ज कराया था नॉर्मल, और उसके साथ में हमें ये बीस से ज़्यादा जो है OTT एप्लीकेशन देखने को मिल रही है। ठीक है, तो मैंने आपको दोनों मेथड बता दिए कि आप किस तरीके से जो है इसको कम प्राइस में अवेल कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। इसी तरह का सिमिलर कंटेंट देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी जिन लोगों को आइडिया है, हमारा टेलीग्राम चैनल भी है, वहां पर हम आपको जो है Android TV और Fire TV Stick से रिलेटेड जो है सॉल्यूशन देते रहते हैं, तो आप उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से जरूर से ज्वाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं ऐसे किसी सिमिलर वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।